दोस्तों, Jyotish Shastra के अनुसार जिस महिला और पुरुष के इस अंग पर अगर तिल होता है तो वो कामशक्ति में लिप्त रहने वाले और पराये व्यक्ति से संबंध रखने वाले माने जाते हैं। यहाँ तक कि ऐसे व्यक्ति सबसे ज्यादा धोखा देने में भी माहिर होते हैं। जी हाँ दोस्तों, शास्त्रों के मुताबिक स्त्री और पुरुष के इन अंगों पर तिल होना काफी कुछ संकेत देता है। तो दोस्तों आइए जानते हैं। दोस्तों, अंडकोश पर तिल का होना, अगर जिस पुरुष के यहाँ पर तिल हो तो ऐसा माना जाता है कि ऐसे व्यक्ति अपने जीवन से जुड़े सारे राज गुप्त ही रखते हैं, वो कभी किसी को नहीं बताते। साथ ही वो अपनी प्रेमिका को कभी भी धोखा दे सकता है। ऐसे व्यक्ति के कई सारे संबंध हो सकते हैं। वहीं पुरुष के दोनों अंडकोश पर कई सारे धब्बे और तिल हों तो वो कई सारी बीमारियों से ग्रस्त हो सकता है। दोस्तों, महिलाओं के नीचे तिल का होना, जिस महिला के अगर नीचे की तरफ दाईं बाईं और ऊपर नीचे तिल हो तो वो महिला दूसरों की तरफ आकर्षित होने में बिल्कुल भी समय नहीं लगाती। ऐसी महिला के कई तरह के संबंध हो सकते हैं और यह आपको भी धोखा दे सकती हैं। वहीं Jyotish Shastra के अनुसार जिस महिला के शरीर पर अधिक से ज्यादा तिल हो तो वो बहुत ही अशुभ लक्षण माना जाता है। दोस्तों, गुप्त अंग पर तिल का होना, जिस पुरुष के गुप्त अंग पर तिल होता है तो वो व्यक्ति अधिक से अधिक वासना में लीन रहता है। ऐसा पुरुष किसी एक से संतुष्ट नहीं रहता। इनके भी कई तरह के संबंध हो सकते हैं। वहीं पुरुष के यहाँ पर ज्यादा धाग धब्बे का होना कोई भयंकर बीमारी होने का लक्षण माना जाता है। दोस्तों, छाती पर तिल का होना, अगर जिस पुरुष की छाती के नीचे बाईं तरफ तिल हो तो वो व्यक्ति दिल का पवित्र और अपने जीवन साथी को हमेशा खुश देखना चाहता है। वहीं महिलाओं के छाती पर बाईं तरफ तिल हो तो यह शुभ लक्षण माना जाता है, लेकिन दाईं तरफ छाती के नीचे तिल हो तो इसे अशुभ लक्षण माना जाता है। दोस्तों, हथेली पर तिल का होना, बीचों बीच या उंगलियों में तिल हो तो वो भाग्यशाली होता है। ऐसा व्यक्ति कभी ना कभी धनवान बनता है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।